सिलाई पे सिलाई लगाना है, नहीं तो ये बिगड़ जाएगा। देखिए कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। अब जो है हमारा लहंगा कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। देखिए, देखिए इस वीडियो में आप जानेंगे इस डिजाइन के लहंगा यानी स्कर्ट कट करने का सबसे आसान और सिंपल तरीका। साथ में इसकी स्टिचिंग भी हम सीखेंगे। इस डिजाइन को बनाने के लिए मैंने दो मीटर प्रिंटेड क्रश किया हुआ चिनॉन फैब्रिक लिया है। इसका नाम चिनॉन है, याद रखिए। बहुत सारे लोग पूछने लगते हैं कमेंट्स करके कि कौन सा फैब्रिक है। उसके साथ साथ में आपको लेना है बटर क्रेप। ये बटर क्रेप है, बहुत सारे जगह पे इसे सूट बना लेते हैं इस कपड़े से। तो इस डिजाइन को बनाने के लिए आपको क्या करना है, दो मेजरमेंट की जरूरत पड़ेगा, एक लेंथ का, ठीक है, जो इसका लेंथ थर्टी एट इंच है। उसके बाद इसका जरूरत पड़ेगा कमर की, ये हम थर्टी टू कमर का बना रहे हैं। थर्टी टू कमर है, फिक्स कमर इसमें बनेगा, याद रखिएगा। तो इसमें कमर में कोई भी मार्जिन एक्स्ट्रा नहीं करना है आपको, ये चीज ध्यान रखना है। इलास्टिक वाले में अलग कटिंग होता है और इसमें अलग कटिंग होता है। तो जो हमारा अस्तर की फैब्रिक है उसको आपको इस तरीके से फोर फोल्ड करना है। और अगर आपकी पना कम है, जैसे कि इसमें पना जो है लगभग चालीस इंच है, चालीस इंच से कम पना नहीं चाहिए, ठीक है। पना कम है तो आप उसको पेटीकोट के जैसा कट कर सकते हैं। पहले हम एक यहाँ पे सीधा लाइन खींचेंगे। अब याद रखिएगा कि इसमें हमारा जो है बेल्ट की चौड़ाई चार इंच रहेगा। अब थर्टी एट इंच हमारा लेंथ है, तो उसमें हम क्या करेंगे, देखिए थर्टी थ्री इंच इसको कट करेंगे। पहले इसमें क्या कीजिए, एक इंच यहाँ पे और डाउन कीजिए। यहाँ से आपको लेना है मेजरमेंट। मैंने एक मिस्टेक कर दिया है। अब यहाँ पे भी हम एक इंच बढ़ा देंगे। जो भी कमर की मेजरमेंट है उसके चौथा भाग यहाँ पे लेना है। उसके बाद यहाँ पे एक इंच और एक्स्ट्रा मार्जिन लेना है। हिप मेजरमेंट करने की जरूरत नहीं होगा आपको इस तरीके से। उसके बाद इस निशान को ऐसे मिला देना है। देखिए ये चौक थोड़ा अच्छे वाला नहीं है, इसलिए निशान ठीक से नहीं आ रहा है। उसके बाद यहाँ देखिए ये जो है अपना थर्टी थ्री इंच हो रहा है, तो इस तरीके से हम थर्टी थ्री इंच पे निशान लगाते जाएंगे। तो ये निशान जो है हमारा इस तरीके से आ जाएगा। ये वाले को सीधा ऐसा आप मिला दीजिए, यहाँ से यहाँ ऐसे रखिए स्केल को, और ये वाला निशान जो है ऐसे हमारा मिल जाएगा। ऐसे आपको कट करना है। आप इसे और एक भी कट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगा। ये बच गया, इसे हम बेल्ट में यूज कर लेंगे। ये वाला फैब्रिक है, तो इस तरीके से आपको कंप्लीट बिछा लेना है, नीचे से सही करके सीधा करके। और इसमें हम चार इंच चौड़ा बेल्ट लगा रहे हैं, चार इंच चौड़ा याद रखिएगा। तो उसके हिसाब से हम यहाँ पे तीन इंच ही माइनस करेंगे। इसमें थर्टी एट में तीन इंच माइनस करेंगे या अढ़ाई इंच माइनस करेंगे, क्योंकि नीचे हमें एक इंच मोड़ना होगा। तो उसके हिसाब से यहाँ पे हम क्या करेंगे, अढ़ाई इंच माइनस करेंगे। तो थर्टी एट में थर्टी एट में अढ़ाई इंच माइनस करेंगे, थर्टी फाइव पॉइंट हाफ यहाँ पे हम निशान देंगे।
उसके बाद इसको ऐसे रख कर और इसे हम कट कर देंगे। यही हमारा बेल्ट बनेगा। ये लगभग दो मीटर है, तो इसमें हम गेदर्स देंगे और गेदर्स देकर इसको तैयार करेंगे। देखिए अब सिर्फ और सिर्फ आपको 10 मिनट लगेगा सिलाई करने में, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ये वाला जो पार्ट है इसको हम दो भाग में कट करेंगे। उसके बाद इसमें हम गेदर्स देंगे। यहाँ पे गेदर्स जो है दाब से नहीं देंगे, मैनुअल तरीके से देंगे, ठीक है। तो उसके लिए आप इस तरीके की जो है टूल यूज कर सकते हैं। ये सुई है, ये अपने से बनाया हुआ है, ठीक है। आप इससे इस तरीके से यूज कर सकते हैं, लेकिन ये उतना परफेक्ट नहीं है, तो आप इससे यूज कीजिए। देखिए देखिए इस तरीके से आपको जो है इसमें गेदर्स देना है, ठीक है। अब ये गेदर्स कितना होना चाहिए, ये जो अस्तर है हमारा ये कट किया हुआ इतना होना चाहिए। तो अभी हम रखकर मापेंगे कि परफेक्ट आ रहा है या कम ज्यादा हुआ है। देखिए तो ये बहुत ही कम हो गया है, थोड़ा सा कपड़ा हमें और चाहिए था। तो इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ऐसे करके और दोनों साइड खोलकर इसको मार्जिन में ले लेंगे। इस तरीके से हमारा परफेक्ट हो जाएगा। दूसरे पल्ले को भी हम सेम प्लेट लगा लेंगे। उसके बाद इस पल्ले पे हम दोनों को सिंगल सिंगल करके अटैच कर लेंगे। तरीके से रखकर उल्टा सीधा देख लेना है आपको और ऐसे अटैच कर देना है। ये सिलाई आपको जो गेदर्स दिया हुआ है उसी सिलाई पे सिलाई लगाना है, नहीं तो ये बिगड़ जाएगा। देखिए कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। दोनों पल्ले को सेम अटैच कर लेंगे। अब उसके बाद इसमें हम साइड की सिलाई लगाने वाले हैं। तो साइड सिलाई लगाने के लिए आपको समझना जरूरी है, क्योंकि नॉर्मल सिलाई नहीं लगती है, ये शुरुआती लोगों को जानकारी नहीं होता है। ऐसे रखेंगे, जो भाग आपको फ्रंट में रखना है उस भाग को आपको ऊपर रखना है और इस तरीके से सिलाई लगाना है। यहाँ पे जो है ऐसे करके देखिए, ये दोनों को थोड़ा सा आपको नीचे तक आना है, ज्यादा नीचे नहीं आना है, इतना नीचे आना है दो तीन इंच इस साइड के लिए, या आप जितना चैन लगाते हैं उतना भी आ सकते हैं, तो, तो भी परफेक्ट होगा। मैं उसी के हिसाब से कर देता हूँ। लगभग यहाँ से छह इंच लेना है, ठीक है, यहाँ तक। इसके बाद ये दोनों पल्ला को देखिए, इसको और इसको अलग कर देना, अस्तर को पहले अलग करना है। अब जहां से हमने सिलाई यहाँ पे छोड़ दिया है, यहीं पे आपको फिर से शुरू करना है। देखिए एक सिलाई हमने लगा दिया। अब इसको फिर से ऐसे लेंगे दोनों पल्ले को और यहाँ से सिलाई शुरू करेंगे और यहाँ तक लाकर, और फिर ये वाले पल्ले को ऐसे क्रॉस करके अंदर कर देंगे, फिर यहाँ से ऐसे सिलाई लगाएंगे।
ये एक साइड की सिलाई हुआ हमारा, दूसरे साइड जिधर हम जीपर लगाने वाले हैं इनविजिबल चेन, उस साइड थोड़ा सा अलग हो जाता है। ऐसे अपने साइड घुमा लेना है। घुमाने के बाद यहाँ पे जो है आपको ऐसे करके ऐसे और सिलाई लगाना है एक अलग अलग पल्ले में छह इंच तक, यहाँ तक। छह इंच से कम भी रख सकते हैं क्योंकि इसमें चार इंच चौड़ा बेल्ट है, तो हम इसको यहीं तक रखेंगे और यहाँ से इसको ऐसे सिलाई लगा देंगे। फिर इसको भी सेम तरीके से सिलाई लगा देंगे। ये हो गया। अब इसको यहाँ से यहाँ ऐसे करके रख देंगे और इतना छोड़ देना है आपको। इतना छोड़कर यहाँ पे लॉक देंगे और उसके बाद ये पल्ले को हम साइड करेंगे और इसको भी साइड करेंगे ऐसे करके, देखिए ऐसे करके फिर से यहाँ से अलग करेंगे सिलाई को। अब इसमें हम सिलाई लगा देंगे। अब यहाँ से फिर से इसको हम ऐसे कर देंगे साथ में और ऊपर से सिलाई लेंगे। अब ये वाला पल्ला को अंदर करेंगे। चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि लहंगे में या जो नीचे की घेर होता है और ये जब कपड़ा रहता है तो उसकी जो चीप होता है नीचे की दामन, वो मोड़ते कैसे है, उसका इजी तरीका क्या है, वो चीज आप समझिएगा। देखिए यहाँ से हम शुरू करेंगे, इसको ऐसे मोड़ेंगे और ऐसे करके ऐसे, इसको मैं शॉर्ट वीडियो में भी डाल दूंगा। ऐसे धरना है, ऐसे देखिए ध्यान से देखिएगा, हमारे हाथों को समझिएगा। मैंने इस हाथ को ऐसे इतना अंदर लिया, ऐसे लिया और इसको जो है ऐसे रखेंगे। इसको थोड़ा सा ऐसा यहाँ पे देखिए बीचली उंगली पे, ये वाले उंगली पे ये छोड़ देंगे, इस पे ऐसे थोड़ा सा टाइट रहेंगे, हल्का टाइट रहेंगे, पूरा खींचना नहीं है। और इससे डेढ़ दो इंच अंदर में खींचना है। उसके बाद ये वाले उंगली को अंगूठा अंदर रखना है और इस तरीके से मोड़ते जाना है। देखिए देखिए कितने अच्छे तरीके से मुड़ रहा है। ठीक है, आप लोगों में क्या होता है कि ऐंठ जाता है, तो ऐंठना नहीं चाहिए। देखिए एकदम फर्स्ट क्लास मुड़ रहा है ना, इतने अच्छे तरीके से मुड़ना चाहिए। ये हमारा नीचे का घेर कितने अच्छे तरीके से मुड़ गया, देखिए आप। अब जो मेन पल्ला है इसको भी हम सेम तरीके से मोड़ लेंगे, तो ये तो सीधा है। अब ये हमारा लहंगा जो है कुछ इस तरीके से दिख रहा है, देखिए। अब चलते हैं इसकी बेल्ट बनाने। बेल्ट कट करने के लिए आप ये पतला वाला भी कैनवास ले सकते हैं और मोटा जो बकरम आता है कैनवास उसको यूज करेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। मुझे ये वाला अभी प्रेजेंट में जो है मोटा वाला कैनवास नहीं मिला, इसलिए मैं पतले वाले पे कट करके आपको और बताऊंगा, इससे भी परफेक्ट बनाऊंगा। तो इस तरीके से आपको भी फोल्ड कर लेना है। अब बेल्ट जो है हमारा चौथे भाग में कितना आ रहा है, आठ इंच, तो आठ इंच से थोड़ा सा ज्यादा ही है, तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से आपको चार इंच मेजरमेंट करना है और यहाँ पे भी चार इंच मेजरमेंट करना है।
उसके बाद यहाँ पे जहाँ पे हमारा आठ इंच होता है, यहाँ पे एक इंच ऊपर कर देना है। और इस तरीके की स्केल लीजिए, ऐसे शेप दीजिए इसमें। यहाँ से यहाँ चार इंच माप लीजिए और इसको ऐसे शेप दीजिए। ये हमारा परफेक्ट निशान हुआ। अब इसमें हम क्या करेंगे, आधा इंच यहाँ पे बढ़ा देंगे, आधा इंच या पौना इंच ये। अब मैं इसको कट करता हूँ। देखिए इस शेप में आपको बेल्ट को कट कर लेना है अच्छे से और इसको क्या करेंगे हम पेस्ट कर लेंगे अस्तर के कपड़े पे। उसके बाद इस फैब्रिक को जो है इसको प्रेस लगाकर सीधा कर लेंगे। पेस्टिंग करने के बाद कुछ इस तरीके से दिख रहा है। ये पल्ले को हम पहले साइड में रखेंगे और इसको यहाँ, अब जो ये वाला फैब्रिक है ना, इस पे हम दोनों को पहले अटैच कर लेंगे कच्चा, ऐसे रखकर। देखिए अब इसमें हम कच्चा सिलाई पहले लगाएंगे। दोनों को सेम तरीके से सिलाई लगा लेंगे। अब इसकी कटिंग कर लेंगे। उसके बाद जो हमारा ये बचा हुआ पल्ला है उसको भी हम ऐसे रख के और सेम कट कर लेंगे। ठीक है, ये हमारा दो पल्ला सेम हो गया। अब हमें क्या करना है, ये दोनों को ऐसे रखकर ज्वाइंट करना है। ऐसे जोड़ने के बाद इस पल्ले को भी सेम हम जोड़ लेंगे। अब इसको जो है ये वाला भाग इसको हम मोड़ लेंगे। उसके बाद ये वाले पल्ले को लेना है ऐसा और इसको सेंटर रखकर सिलाई लगा लेंगे यहाँ पे। उसके बाद इसको मिला लेंगे। प्रॉपर मार्जिन इसको मिलाना है तभी जाकर ये परफेक्ट अटैच होगा, ध्यान रखिएगा। देखिए इस तरीके से हुआ। अब एक सिलाई हम यहाँ पे भी लगा देते हैं। ये हमारा बेल्ट यहाँ तक बन चुका है। इसको अब उल्टे से सीधे में हम बेल्ट को लगाएंगे। ठीक है, बेल्ट को अटैच करते टाइम ध्यान रहे कि नीचे की जो सिलाई है उसमें एक्स्ट्रा कोई कपड़ा ना दबे हमारा। अब इस बेल्ट को ऐसे रख के पक्का कर दीजिए। अब जो है हमारा लहंगा कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, देखिए। ठीक है, इस तरीके से इसमें जो एक्स्ट्रा है उसको हम कट कर देंगे। याद रहे अगर मोटा कैनवास हो तो पहले ही आपको ये सब कर लेना पड़ेगा। ये पतला कैनवास है इसलिए हम इसको ऐसे कट रहे हैं। जीपर मैंने ये वाला लिया है इसके हिसाब से। अब इनविजिबल जिप लगाने के लिए आपको हाफ बूट की जरूरत होगा। अब यहाँ पे जो है इस जीपर को, ये रनर जो है घुंडी, उसको नीचे कर देना है ऐसे ऐसे, ठीक है, ऐसे लेना है। और यहाँ पे हम एक्स्ट्रा करके लगाएंगे, थोड़ा सा इतना एक्स्ट्रा कर देंगे। अब यहाँ पे क्या करना है आपको, ऐसे सिलाई शुरू करना है, ऐसे करके इसको जो है ना पूरा ऐसे कर देना है और ऐसे करके आपको इसमें सिलाई लगाना है। देखिए एक साइड से हमने लगाया, अब इसको ऐसे घुमा देंगे। घुमाने के बाद इसको ऐसे देखिए, थोड़ा नजदीक कर लीजिए तब आपको समझ में आए। ऐसे ऐसे करके शुरू कीजिए। देखिए ऐसे ऐसे रखेंगे, यहाँ से हम शुरू करेंगे इसको ऐसे। उसके बाद यहाँ पे ये मिल गया, ये हमारा निशान मिल रहा है, तो हम यहाँ पे ऐसे सेम सेम लगा देंगे। तो पहले क्या करना है आपको, चैन को बाहर खींचना है ऐसे करके, ऐसे देखिए ये हमारा खींच गया। अब जो एक्स्ट्रा है इसको आप कट करके हटा भी सकते हैं, छोड़ भी सकते हैं। अभी हमें एक काम और करना है, ऐसे लगाने के बाद जब जिपर लग जाए तो एक एक सिलाई और दे दीजिए इस पे ऐसे। अब इसको खोल दीजिए और ये जो है जिपर इसको ऐसे मोड़ कर ऐसे और ऐसे यहाँ पे सिलाई लगाइए इस तरीके से। ये हमारा चैन जो है परफेक्ट लग गया है। अब क्या करेंगे हम, एक सिलाई जो है यहाँ पे भी दे देंगे, लेकिन ये सिलाई जीपर लगाने से पहले नहीं देना है आपको, याद रखिएगा। ऐसा जीपर जो है ऊपर खींच जाएगा तब ऐसे फैलाकर अच्छे से यहाँ पे दे दीजिए एक। अब यहाँ पे क्या करना है आपको, यहाँ पे एक हुक लगा देना है, आई हुक, तो ये परफेक्ट हो जाएगा। देखिए कुछ इस तरीके से ये बन गया है, ठीक है। ये देखिए, दिख रहा है आपको। तो देखिए हमारे फाइनल लहंगे का डिजाइन जो है बनकर तैयार हो चुका है। कुछ इस तरीके से दिखाई देगा आपको, ऐसा दिख रहा है। और इसकी जीपर जो है वो देखिए यहाँ से, आ, देखिए, तो इस तरीके से हमारा लहंगे का डिजाइन बनकर तैयार हो चुका है। और आपको हमारे समझाने का तरीका कैसा लगा आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आ गया है, वीडियो समझ में आया है या डिजाइन पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। कोई भी एक रीजन मिल जाए आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।